नमस्कार दोस्तों सवी का अभिनंदन है आज हम आपको बताएंगे श्वेत आरक के गणपती भगवान की पूजन और उनसे क्या जाने वाला प्रयोग आकर्षण वशिकन समोहल के देख सकते हैं आप यह स्वेध आक की जड़ से निर्वित गणपती जी भगवान सो अब इसकी हम विदी बिताते हैं सामगरी आपको क्या चाहिए एक तेल का दीपक हकीक की माला स्वेतार गणपती यानि की ये वाले मंत्र सित चेतन्या मंत्रित प्रान प्रतिष्ठित की हुए और माला हकीक की समय आप रात का कोई भी समय ले सकते हैं सूरिय अस्त के बाद iejसे न दिन सनेवार को सनेवार को को आपको एकारे करना घुछा कोई पहन सकते हैं और करने साथे मिलकुल है यानि कि 20 से 25 मिट आगर गंटे का समय आपका रोज लगगा पांस दिन में आपका ये अनुष्ठान पूरा हो जाएगा अब आम आपको वो हमारी जो स्वेधार्ग की पुस्तक हैं हम उससे आपको लिखा दिखा देते हैं क्योंकि हम जो चीज बताते हैं लिकत रूप से बता कि प्राण प्रतिष्ठीट के हुए यह तिस्वेत आरक के हैं यह प्राकरतिक रूप से हैं और एकिनकी जडके बने हुने हो नहीं होते हैं ये बिल्कुर है अब एक बार और मंतर हम आपको बोल के सुना देते हैं अमुकम की उस व्यक्ति का नाम बोलने है जिसके लिए आप ये करना चाहते हैं प्रयोग यह है प्रयोग कीशी विशनिवार से प्रारम किया जा सकता है जैसे हमने बता है सुरिय आस्त के बाद इस प्रयोग में केवल मंतर जब से ही किसी व्यक्ति को व्शमिक किया जा सकता है पंच हजार दफा मंतर जाव करें प्ांस दिन में जब करने से मंतर सिद्ध हो जाएगा जब किसी के लिए प्रयोग करना हो तब सनिवार की रात्री को एक पट्टे पर यानि जैसे ये पटडा लोही की कोई लकडी की कोई मेज जैसे लकडी का कोई आसन जैसे हमने ये लकडी का ले रखा है ऐसे आप लकडी का पट्टा लेकर और उस पे आप इसको रखके ये आप कारिये कर सकते हैं लकडी का पट्टा सुद्व इसाफ होना चाहिए बैठने वाला ना हो और स्वेत आरक गणपती स्थापना करके उनके समक्ष तेल गार दीपक लगाकर उप्रोक्त मंत्र अजाप करना चाहिए जिससे वस्मे करना हो यह मंत्र पांच जो हमने बता है पांच हजार दफा करना होता है पांच हजार बार रिपीट करना होता है पांच हजार दफा मंत्र जब पूरा होने से वह व्यक्ति आपके वस्मे हो जाएगा और भविश्य में उसे जो भी काम सोपा जाएगा वह पूरा करता है और प्रियोग और प्रियोग स एक माला जब करना चाहिए ताकि मंत्र की शक्ति प्रभाव बना रहे मंत्र की शक्ति का प्रभाव बना रहे और इस कारिया को करने के बाद आप गल्त प्रयोग ना करें अच्छाई के लिए आप कर सकते हैं विदी हमने बता दी और भी इसकी विदी है और अगली वीडियो मे बताएंगे पहले भी वीडियो में बता है जैसे हम चाहे हुआ अब सेनावाद वीडियो विडवाद शेयर करके charity कर सोस्क्राइब के जुट जए शूट कुर्चने हैं न स्क्राइब करके वर्चपटर पर भी ब्रूइस सकते हैं वीडियो के नीचे कुमेट कर सकते हैं लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बैल है उसके प्लिक कीजिए ताकि आने वाली सब वीडियो आपको पता चलती रहें धन्यवाद खुश रहो जै श्री गनीश भावान